है गाइस थैंक यू सो मुझ फॉर कमिंग बैक मिर नाम है सुन्दे विकारी और आप देखने हैं अपना फेरोड चैनल स्टुट्वेंट के ना हेल्प यू कैसा हम अच्छे लोग सा रहे हैं चलिए बच्छे लोग स्टार्ट करेंगे आज का वीडियो देखें बहुत इंट वीडियो है थमनेल से आपको आइडिया लग गया होगा आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे लेट नाइट स्टेडी की हेल्प से जी हां रात को थोड़ा सा देर तक हम पढ़ेंगे और कैसे आप 95% अबव जी हां 95% अबव स्कोर कर सकें रात में अच्छे से पढ़कर आज के वीडियो में सब कुछ इसी टॉपिक के उपर डिस्क्रिशन होने वाला है देकि आपने से बहुत सारे बच्चे रात को लेट नाइट तो पढ़ते हैं लेकिन उसकी अफेक्टिवनेस इतनी नहीं होती है उसका जो रिजल्ट है इतना अच्छा नहीं आता जब इसी टॉपिक के बारे में कि रात की स्टैडिक और अफेक्टिव कैसे बनाया जाए 90-95 प्लस कैसे स्कोर करा जाए अगर हम नाइट आवस बोलते हैं जो रात को लेट नाइट पढ़ते हैं उन बच्चों के लिए डेडिकेट वीडियो है या फिर देखे सुबह पढ़ते ह हैं वो भी स्टैम टेबल को फॉलो कर सकते हैं वो भी स्टैम टेबल को फॉलो कर सकते हैं कैसे क्या करना है बताने वाला हूं आज के वीडियो में चलिए सबसे पहले यह चार जो कुश्चन है मेजर मेजर इनको हम डिसकुस करेंगे और इन ही कुश्चन को डिसकुस करते कर पहला question है, best time to study, कि हम रात को तो पढ़ रहे हैं, रात तो हमारी 7 बजे से हो जाती है, जैसे ही अंधेरा होता है, हमारी रात चालू हो गई, तो क्या हमें 9 बजे सो जाना चाहिए, रात को 9 बजे नहीं, देखिए, late night study का जो time table है, मेरे according best time जो होता है, रात को 9 से सुबह के 1 बजे तक, मनलब 9 से 1 बजे तक का जो time table है, या जो time है, वो best है student के लिए, मेरे according 1 से 4 बजे, सुबह 1 से और 4 बजे तक, मनलब रात के 1 और 4 बजे तक का जो time है, उन time में बच्चों को सो जाना चाहिए, क्योंकि वो time जरूरी होता है, as an individual हमारे जो body की strength है, body की जो एक need है, उसको fulfill करने के लिए, memory, power, retention मगेरा को increase करने के लिए, तो मेरे according, all nighters किसी भी कीमत पर बच्चों को avoid करना चाहिए, on nighters क्या होता है, पूरी राज जग कर पढ़ना, वो हमें नहीं करना चाहिए, side effect बहुत है, body में weakness रहेगी, और major side effect है, जो बच्चों को, बच्चों के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है, वो ये है, कि memory loss होती है, हम जादर समय तक चीज़े retain नहीं कर पाते हैं, देखिए, होगा क्या, late time रख पढ़ लगे, confidence आएगा, आप फूरी रात में पढ़ सकता हूँ, लेकिन जब examination time होगा, तो आप recall नहीं कर पाएंगे, बहुत जल्दी चीज़े आपके दिमाग में नहीं आएगी, होता है ना आपके साथ, तो problem यहीं है, कि आप जर्वस से ज खासी आपकी पढ़ाई हो जाती है, अगर यह time table पे आप follow करते हैं, तो easily इसको follow कर पहेंगे, right, 9 बज़े से 1 बज़े तक, what to study, study करना क्या है, देखिए, night का जो time है, 9 से 1 बज़े तक का best time है, revision के लिए, जो भी हमने पढ़ लिया है, या सुबह और दिन में जो पढ़ा है उसको हम रात को revise कर सकते हैं, जो भी syllabus आपका complete हो गया है, revision करने के लिए बहुत अच्छा time है, लेकिन question ये भी आता है, कि sir, अभी तो हमने पढ़ने start ही नहीं करा, जब start ही नहीं करा तो revise क्या करेंगे, तो उन बच्चों के लिए क्या है, आप जो भी theoretical subject है, जो भी theoretical subject है, य सुबह उटके देख लेना, ये नहीं होना चीए, अगर आप practical subject भी कर रहे है, mathematics, accountancy, physics वगेरा, या statistics वगेरा, जो भी hard question आता है, tough question आता है, जो कि आपको समझ में नहीं आ रहा है, उसमें गोला करिए, circle करिए, और ये छोड़ दीजे कल के लिए, कि हम कल देखेंगे, सुब को avoid करना है, जो हमें समझ में नहीं आ रहे है, तो रात का पढ़ने का simple सफंड़ा क्या है, revision के लिए material है, तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है, theoretical subject पढ़ो, अगर आपको practical ही subject पढ़ने हो सकता है, बहुत पीछे syllabus चल रहा है, आपका practical subject का, तो जो hard question है, उनके साथ ज रात के time में करना है, simple हो रहा है, चलिए, what to study हमने focus कर लिया, हमें पढ़ना क्या है, तीनों के बैर में मैंने बता दिया है, revision best है, theoretical पर सकते हैं, practical पढ़ें, तो avoid करें ऐसे question जो आपको समझ में नहीं आ रहे है, simple हो रहा है, चलिए, how to avoid sleep, अब ये भी a question है कि रात को पढ़ पहला है, पहला एक तो dinner जो है, light लेना है, गलती का करते हैं, dinner ले ले लेते हैं, ठूस ठूस के, गले तक भर लेते हैं, और जैसे ही बैठते हैं, बैठते भी कैसे हैं, पूरी रजाई, कंबल, ओड कर बैठते हैं, हम अगर सरदिया चल रही हैं, तो सिर्फ आखे आँके द इचा सकते हैं, और वहाँ पढ़ सकते हैं, नहीं तो अगर बैठ पर भी बढ़ रहे हैं, तो बहुत जादा खुद को कवर करने की जरूत नहीं है, बहुत जादा खुद को कवर करने की जरूत नहीं है, सबसे पहली चीज क्या करनी है, dinner जो है, हलका लेना है, light लेना है, अ वह हमें short notes बनाने हैं, देखिए, थोड़े-थोड़े हाथ चलेंगे ना आपके तो नीन कमाएगी, हाथ चलेंगे तो नीन कमाएगी, आप सिर्फ पढ़ते रहेंगे, याद करते रहेंगे, याद करते रहेंगे, तो थोड़ा माइंड है ना, tired ओन लग जाएगा, तो heading हम उतार सकते हैं, short notes हम बना सकते हैं, या आगी जाके बहुत काम आएगा, जब आप revision करेंगे, प्लस उस समय आपको नीन नहीं आएगी, simple हो रहें, तीसरी चीज़, sleep को avoid करने के लिए है, थोड़ा सा तेज बोल के पढ़ना है, vocalize करना है, थोड़ा तेज बोल के पढ़न करने से क्या होगा, जो हमारी senses है न, वो activate रहेंगे, आपको नीन नहीं आने देंगे, तीन चीज़े करनी है, नीन को avoid करने के लिए पहला क्या था, हलका खाना, खाना है, दूसरी चीज़ क्या थी, दूसरी चीज़ थी, notes जो बनाते हैं, short notes बनाएंगे, साथी साथ, right, 10 मिन कि हम active रह पाएं, हमारे senses जो है, right, वो activate रह पाएं, right, चलिए, how to avoid destruction, इसके लिएक ही चीज़ है, आपको भी पता है, देखिए, आपके, और 95% के बीच में एक ही चीज़ है, जो कि आपका destruction है, जी हां, समझ गए आप, mobile phone है, right, mobile phone को हटा दीजिए, आपके 95% easily आ जाएंगे board examination में, या किसी भी final examination में, या फिर government examination जिसकी भी आप त्यारी कर रहे हैं, right, simple सा क्या करना है, 9 बजे, जब आपका time शुरू होता है, एक बेदक बढ़ने का, 9 बजे ही switch off करना है phone, और देखना कब है, सुबह, सुबह, सिर्फ ये sacrifice करना है आपको, कि 9 से, एक के बीच में, phone आपका, ना silent रहेगा, ना vibration पे रहेगा, ना आपके सामने रहेगा, ना internet off रहेगा, switch off रहेगा, सुबह, आपको उठके देखना है phone, रात को 9 बजे, switch off हो जाएगा, और रात भर on नहीं होगा, सुबह, उठके वो on होगा, सिर्फ ये sacrifice आपको करना है, 95% अचीव करने के लि लाइफ में, current situation बता रहाँ, आपको जो भी अचीव करना है, लाइफ में, उसके बीच एक ही चीज़ है, क्योंकि आपको रोक सकती है, रोक रही है, और रोकेगी, वो है, cell phone, your mobile phone, and social media, उसका ही byproduct है, तो यहाँ पर, चार चीज़े मैंने बताई है, थोड़ा सा जल्दी recall कर लेते हैं, best time है, 9 से 1, पूरी रात भर नहीं पढ़ना, 1 से 4 सोने की कोशिश करो, right, what to study का पढ़ना है, तीनों चीज़े पढ़ सकते हो, जो भी आपको comfortable लगे, कोई force नहीं है, कि आपको revision ही करना है, revision उनको करना है, जितका syllabus 50% से ज्यादा complete है, right, theoretical subject पढ़ सकते हैं, practical subject भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ऐसे questions, ऐसे questions को avoid करें, जहां पर ज़्यादा दिमाख लग रहा है, जो समझ में नहीं आ रहा, उनको circle करो, और अगले दिन में पढ़ो, right, how to word slip, तीन चीज़े करनी है, तेज बोल बोल के पढ़ना है, दूसरी चीज़ करने थी हमें, notes बनाना है, औ simple हो रहा है, कोई confusion तो नहीं है, तो ये चार चीज़े हैं, आपको follow करनी है, अगर in case 95 या उससे भी above आप बनाना चाहते हैं, the choice is totally yours, मेरा काम था, जो भी human psychology है, जो भी steady tips है, उनकी best technique और tips आपके सामने share कर सकूँ, तो उम्मीद करता हूं, वीडियो पसंद नहाँगा, description में बहुत सारे handles वगरा है, check on कर लिजेगा, मुझे various social media platform पे आप follow कर सकते हैं, plus अब आप उससे counselling भी ले सकते हैं, direct one to one, उसके लिए भी link आपको description मिल जाएगा, right, मिलेंगे next वीडियो में किसी और interesting topic के साथ जब पढ़ते रहें, मेहनत करते रहें, क्योंकि आपका भी देना Thank you so much.